तो दोस्त अगर किसी का pan card lock हो जाता है और उस लॉक के केस में आप क्या कर सकते हो, कैसे आप उसको रीएक्टिवेट करा सकते हो और कैसे आप उसको अनलॉक करा सकते हो, वो हो सकता है आपका background verification की वजह से हो सकता है, या हो सकता है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कर दिया हो, या हो सकता है इलीगल एक्टिविटी की वजह से आपका pan card lock हो गया है। तो उसको आप बेसिकली कैसे रीएक्टिवेट करा सकते हो। तो देखो दोस्तों, उसमें चार सिंपल स्टेप्स होती हैं, आप अपना pan card डीएक्टिवेट करवा सकते हो, उसको अनलॉक करवा सकते हो। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे पहले स्टेप की बात करूँ तो आपको एक लेटर लिखना पड़ेगा असेसिंग ऑफिसर्स को, जो कि हम शॉर्ट में बोलते हैं ए ऑफिसर को। एक आपको लेटर लिखना पड़ेगा कि आपका pan card क्यों डीएक्टिवेट हुआ है, उसको रीएक्टिवेट कराना है। एंड वो जो पेपर फॉर्मेट है वो आपको गूगल पे इजीली मिल जाएगा, आप गूगल पे जाके वहाँ पे डाउनलोड कर पाओगे। जो एक फॉर्म होता है आपको फिल करना पड़ेगा। एंड दूसरा दोस्तों, आपको एक सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको उसी में स्टेपलर करनी होगी, उसी के साथ लगानी होगी, यानी कि आपका जो डीएक्टिवेट वाला pan card है वो आपको उसी में लगाना पड़ेगा और आपके सिग्नेचर उसमें होने चाहिए, जिसको हम सेल्फ अटेस्टेड बोल, बोलते हैं। तो बेसिकली वो pan card आपको उसी में फ़ोटो कॉपी आपको भेजनी पड़ेगी। एंड दोस्तों जो यहाँ पे थर्ड स्टेप है, इंडेमनिटी फॉर्म होता है, जो कि जो कि आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के एक फेवर में लिखना होता है। तो आपको ये भी इजीली गूगल पे मिल जाएगा, जो इंडेमनिटी एक फॉर्म होता है, या आप इसको नहीं भी भरोगे तब भी चल जाएगा। अगर इन केस इसके बाद मान लो आपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया और नहीं हुआ तो फिर आपको ये डॉक्यूमेंट्स भरना पड़ेगा, अदरवाइज आप इसको स्किप कर सकते हैं। एंड दोस्तों सबमिट द लेटर्स एंड आपका इनक्लोज डॉक्यूमेंट्स जो आपने अटेस्टेड किया था वो आपको regional income tax department office में जाके आपको सबमिट करना पड़ेगा वहाँ पे। देन इसके बाद आपका आ, जो टोटल टाइम होता है एक्चुअली रीएक्टिवेट होने में या अनलॉक होने में, it will take time around fifteen days minimum, आप इतना मान के चलो। तो आप अराउंड अराउंड कुछ वन मंथ का वेट कर सकते हो इसको रीएक्टिवेट या अनलॉक होने के लिए। एंड इसके बाद अगर आ, इसके बाद भी आपका नहीं होता है डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद एक महीने के बाद, तो फिर आपको जो मैंने एक इंडेमनिटी फॉर्म बताया वो आपको गूगल पे सर्च करना पड़ेगा कैसे भरना है या उनके फेवर में हमें कैसे लिखना है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए। एंड आपको यहाँ पे सारी चीज़ें डालनी पड़ेंगी आप आपका pan card क्यों डीएक्टिवेट हुआ था। तो इतना डिफ़िकल्ट प्रोसेस नहीं है, ईजिली हो जाता है वहाँ पे। तो ये चार सिंपल स्टेप्स हैं जहाँ जैसे कि आप सबमिट करोगे डॉक्यूमेंट्स और आपका विद इन फिफ्टी डेज में pan card अगेन डीएक्टिवेट हो जाएगा या अनलॉक हो जाएगा। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like and subscribe. Thank you so much for coming here.